और शले मुलेटिन की शुरुआत करें इस वक्की बड़ी ख़वर के साथ बता दें आपको हिंदुत्व के खिलाफ, ओवैसी ने एक बात पर उगला है जहर, हिंदुओं के इतिहास पर ओवैसी का बड़ा वार, हिंदुओं के इतिहास को बताया जूटा यह बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं, हिंदुओं फेक इतिहास की फैक्टरी ओवैसी ने यह बात कही है, योगी के चंद्रगुक्त और सिकंदर वाले बयान पर वार किया है, तो यह बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं, ओवैसी जो की लगातार उतर प्रदेश में जूठा बताते वे मुगलों की तारिफों के पुल बांधे हैं, तो लैला का नफरती ये खेला चालू है, इन दिनों वैसी मुसल्मानों के वोट बटोरने के लिए अपनी जबान से तेजा भी बारिश कर रहे हैं। कॉंग्रेस के बाद उएसी का नफरती गयाद। हिंदूों के हिस्ट्री से उएसी को चिड़। विदेशी आकरांता उएसी के लिए हीरो। हिंदूों के खिलाव जहर उगलना ही, इनका काम है, इनके पास नफरत का ही ग्यान है। राम के अपमान और मुगलों के सम्मान से ये वोट बटोरते हैं। कभी भारती संस्कृत परवार करते हैं, तो कभी विदेशी आकरांताओं को सलाम करते हैं। असदुद्दीनों ऐसी। ये सियासत का वो चहरा है, जो राम नाम सुनकर तम-तमा उठता है। हिंदूों का इतिहास इसके लिए बकवास है, मुगल शासक ही इसके लिए खास है। यूपी में चुना हुए, इसके लिए लैला का नफरती खेला चालू है। उएसी मुसल्मानों के वोट बटोरने के लिए अपनी जबान से तेजावी बारिश कर रहे हैं। कभी हिंदूों पर निशाना साथ रहे हैं, तो कभी हिंदूों के इतिहास को जूठा बता रहे हैं। लैला के सीने में नफरत की बारूत भरी है, जो कभी मंचों पर भड़क रही है, तो कभी बयानों से चलक रही है। इस बार तो लैला ने हद पार कर दी है। OASI ने ट्वीट कर सौ करोण हिंदूआँँ पर सबसे बड़ा प्रहार किया है OASI ने कहा है कि हिंदुट एक नकली इतिहास का कारखाना है OASI का ये ट्वीट सी यम जोगी के उस बयान के बाद आया है जिसमें उन्होंने भारत के गौरवशाली इतिहास का जिक्र किया था इतिहास ने असोग को या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को महान नहीं बहुत पताया किसको बताया चंद्रगुप्त मौर्य से जो हारा था वा सिकंदर को महान पता दिया योगी ने समराट अशोग और चंद्रगुप्त का नाम क्या लिया वो ऐसी के शरीर में साप लूटने लगे वो ऐसी का बैलेंस इतना विगड़ गया है कि अब वो हिंदूओं के खिलाफ खुले आम जहर उगल रहे हैं जमूरियत में मुझे अपना हक चाहिए मुझे मेरी आवाज उठाने का हक चाहिए मैं अपना हक चाहता हूँ परलिमेंट हो या उत्र परदेश की विधान सवा हो मैं चाहता हूँ कि मेरी आवाज को सुना जाए मेरे मसाइल को हल किया जाए यूपी में मुस्लिम वोड बैंक पर सेंध लगाने के लिए उत्रे उएसी की सियासत ही हिंदू मुसल्मान वाली रही है हिंदूों के खिलाफ आवाज बुलंद करके ही वो अपनी चोली में वोड बटोते हैं विधेशिया क्रांता उएसी के लिए हीरो है और भारत का गौरोफ शाली इतिहास उनके लिए महस कागच पर लिखे चंदक्षा ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया वहीं आगे बड़े आपको बटाए कॉंग्रेस के वरिष नेता मनी शंकर अईयर ने भी जोहर उगला है अईयर ने मुगल शासकों की तारीफ किये बाबर की बगती में अईयर के बिगडे बोल भी सामने आए हैं तो बतादे आपको अईयर ने हिंदू आस्था का अपमान किया है अईयर का बीजेपी परवार हिंदूत्व पर निशाना साथ अदोर लगातार हम देख रहे हैं कि इस तरह से यहां कॉंग्रेस की तरह से अब हिंदूत्व पर एक के बाद एक विवादित बयान आ रहे हैं और अब कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता मनीशंकर अईयर ने अब जहर उगला है मुगल शासकों की तारीफ की है और ये पहला मौका ने इससे पहले भी कई बार मनीशंकर अईयर इस तरह की बयान देते रहे हैं राहूल गांदी के बेतु के बयान के बाद अब कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता मनीशंकर अईयर का मुगल प्रेम बाहर आया है कॉंग्रेस के भसमसुर का मुगल प्रेम मुस्लिम आत्वताई कॉंग्रेस के भाई हिंदुस्तान के लुटेरों पर अयर को फक मुगलों ने इस देश को अपना बनाया बाबर की भक्ती में हिंदू दिखे अप्या चाहिए मुस्लिम आकरांताओं से प्यार हिंदू गद्दार वो भी आये थे क्योंकि उनको निमंतरन दिया गया था राजा जैचन के तरफ से कि मेरे दामाद को सही सबक से खाना है तो मैं तो उसको हारा नहीं पारा तो आप आईए और मुशको मदद कीजिए कहते हैं सियासत में बयानबाजी का बड़ा रोल होता है नेताओं का दिया बयान कभी उनकी पार्टी के लिए वोटों की पैदावार बढ़ाता है तो कभी देश को बाढ़ने का काम भी कर जाता है देश में ताजा हला ऐसे हैं कि इस वक्त कॉंग्रेस के नेताओं ने मानो हिंदू के खिलाव पूलने का थेका ले रखा है कभी सलमान खुर्शीद हिंदू और हिंदुत के खिलाव अपनी भलास निकालते हैं तो कभी राहुल गांधी हिंदूत और हिंदू को अलग-अलग बता कर अपने ज्यान का पर्चा दे थे रहुल गाली के बेतु के बयान के बाद, अब कॉंग्रेज के वरिष्ट नेता मडी शंकराईयर का मुगल प्रेम बहार आया है। मडी शंकराईयर ने अंग्रेजों और मुगलों की दुल्ला करते हुए मुगल लुटेरों पर फक्र जताया है। यह हैं अंतर अंग्रेजों और मुग्लों में, कि मुग्लों ने इस देश को अपना बनाया, अंग्रेजों ने कहा कि नहीं हम तो यहां राज करने के लिए आए हैं, बाकी हमारा घर तो वहीं है, जहांगीर आधा राजपूत थे, और उनके बेटे शा जहां, चार में तीन हिस्सा तो हिंदू था, राजपूत था, वो इस देश के थे, और यह कहना कि बाबर की उलाद, इसलिए आपको यहां रहने की इजाजत ही नहीं है, कि आप कैसे आये हो यहां, कि आपने हमें हमारा गला काटा है, आयर ने एक तरफ मुगलों की वकालत की, तो दूसरी तरफ बीजेपी पर हिंदू धर्म को बढ़ावा देने के लिए निशाना साधा, उन्होंने कहा, कि सप्ता में बैठे कुछ लोग केबल हिंदू तो कुमान थे, अठारा सो बहत्तर में अंग्रेजों ने पहला संसस करवाया, और उससे पता लगवाया, पता लगा, कि 666 साल राज करने के बाद, मुसल्मानों का ताधात भारत में तकरीबन 24 प्रतिशत का था, और हिंदूों का 72 प्रतिशत का था, और ये कहते हैं कि नहीं, मार पीठ हुई, सब को, सब लड़कियों पर बलातकार हुआ, और इन्होंने सब को मुसल्मान बना दिया है, मुसल्मान बनते तो आगड़े तो अलग होने चाहिए, कि 72 प्रतिशत मुसल्मान होने चाहिए, और 24 प्रतिशत हिंदू होने चाहिए, अयर का वार यकीनन बीजेपी की तरफ था लेकिन निशाने बार हिंदू और हिंदुत्तु था अयर एक तरफ बाबर की भक्ती कर रहे थे तो दूसरी तरफ उन्हें हिंदु अत्याचारी दिख रहे थे शाय दैयर का एजंडा ही हिंदू आस्था को ठेश पहुचा कर वोटों की फसल काटना है वोटों के लिए बयान जरूरी है, वादे जरूरी है, दावे जरूरी है लेकिन हिंदू आस्था और हिंदू तो पर प्रहार करते हुए, मुस्लिम आतुताईयों को अगर कॉंग्रेश अपना भाई बनाती है, तो ऐसी सियासत पर हिंदूस्तान को घीनाती है ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया और चरी आगे बढ़ते खब में, वारणसी में आज मा अनपूर्णा की मूर्ती की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, सीम योगी मूर्ती की करेंगी प्राण प्रतिष्ठा ये बड़ी कबर आपको बता रहे, 108 साल बाद कैनेडा से लौची है, मूर्ती चोरी हो गई थे 108 साल पुरानी है, 28 सदी की प्राचीन मूर्ती 13 दिसमर को प्राण प्रतिष्ठा होनी है अपने आप में ये बेहद जो तस्वीर सामने आएगी, वो बेहद मैं तो पूर्ण होगी, क्यूंकि आप समझे, 28 सदी में ये मूर्ती चोरी वी थी केनेडा से लोटी है अठारवी सदी की ये प्राची मुर्ती